जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 6th semester history paper first का Chapter 7 पढ़ेंगे। इसके पहले हमने आपको 6 चैप्टर पढ़ा दिए हैं बहुत अच्छे तरीके से। अगर आपने ना देखे हो तो चैनल पर विजिट कीजिए, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं, सिलेबस मिलेगा, फिर सभी चैप्टर्स आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कीजिएगा जिससे आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। साथ ही साथ जो भी यहाँ पर Classes कराई जा रही हैं सभी के PDF नोट्स आपको वहाँ पर प्रोवाइड कराए जाते हैं, इसलिए टेलीग्राम चैनल पर अवश्य ज्वाइन हो। कमेंट करके बताएं आपकी कौन सी यूनिवर्सिटी है, आपकी यूनिवर्सिटी में कब एग्ज़ाम है। और एक महत्वपूर्ण बात, जब भी आपका एग्ज़ाम हो जाए तो आप टेलीग्राम चैनल पर अवश्य अपना पेपर भेज दें, जिससे उसका सलूशन जो है वह यूट्यूब चैनल पे आपके सामने करा दिया जाए, जिससे आपको भी हेल्प हो और साथ ही साथ जो नहीं अभी पेपर दिए हैं, जिनका पेपर होने वाला है जिस यूनिवर्सिटी में, उनका भी हेल्प होगा कि किस प्रकार के किस टॉपिक्स से क्वेश्चन अधिक आ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं Chapter 7 में हमें पढ़ना है नेहरू रिपोर्ट के विषय में। इसके पहले Chapter 6 में हमने आपको साइमन आयोग, साइमन कमीशन के बारे में बताया था, उसका गठन कैसे हुआ, उसका विरोध लोगों ने बहुत किया, साइमन रिपोर्ट फिर भी उन्होंने प्रस्तुत कर दिया। साइमन रिपोर्ट बनी, उसका भी लोगों ने विरोध किया और फिर जो भी अलग-अलग उसके कार्य हुए सभी चीज़ों को हमने बताई थी। अब बात आती है कि नेहरू रिपोर्ट जो है वह बनाने की बात सबसे पहले उठी क्यों। साइमन आयोग का जब लोग विरोध कर रहे थे तो उस समय जो भारत सचिव लॉर्ड थे उन्होंने इसका एक प्रकार से भूमिका बनाने का एक योगदान रहा उनका। तो जो भारत सचिव लॉर्ड बर्किनहेड हैं उन्होंने साइमन आयोग का विरोध होते हुए देख यह चुनौती दी थी कि आप लोग बस विरोध ही कर सकते हैं, आप लोग सर्वसहमति से कोई विधान नहीं बना सकते। अगर हम कुछ सुधार करना चाहते हैं तो बस आप उसमें व्यवधान डालते हैं। अगर आप भारतीय सर्वसहमति से विचार कोई भी विधान बनाकर ले आए तो सरकार उस पर विचार करेगी। अर्थात जब साइमन कमीशन का विरोध लोग कर रहे थे, यहाँ की कांग्रेस पार्टी और विभिन्न पार्टियां जब यहाँ की विरोध कर रही थी साइमन रिपोर्ट का, साइमन आयोग का, क्योंकि उसमें सभी अंग्रेज़ थे और विभिन्न कारण थे जो कि हमने आपको चैप्टर में बताया हुआ है। Chapter 6 आपने नहीं देखा हो तो वहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। तो उसमें क्या हुआ कि जब उन्होंने विरोध किया तो उस समय कौन था, भारत सचिव लॉर्ड जो थे वह थे लॉर्ड बर्किनहेड। उन्होंने साइमन कमीशन का जब देखा कि विरोध बहुत ज़्यादा हो रहा है तो उन्होंने एक वक्तव्य बोला, उन्होंने एक बात बोली कि आप लोग जो हैं, अर्थात आप भारतीय जो हैं, कोई भी चीज़ हो उसका सिर्फ और सिर्फ विरोध कह-, कर सकते हैं। अगर आपसे कहा जाए कि कोई विधान बनाया जाए तो आपके बस की बात नहीं है। एक प्रकार से उन्होंने चुनौती दी और कहा अगर आप सर्वसहमति से अर्थात सभी लोग मिलकर कोई एक विधान बनाते हैं, कोई एक कानून बनाते हैं सभी भारतीय मिलकर, तो आपके उस कानून पर, आपके उस विधान पर सरकार विचार करेगी और उसको लागू करेगी। तो इस प्रकार से एक प्रकार से जो नेहरू रिपोर्ट है उसकी भूमिका बनी कि नेहरू रिपोर्ट कैसे बना। उन्होंने सर्वप्रथम कहा कि आप एक विधान बनाइए। अब विधान जो बनाना था उन्होंने जब चुनौती दी तो कांग्रेस ने इस चुनौती को कर लिया स्वीकार। क्या कर लिया उन्होंने? स्वीकार कर लिया। उस समय उनतीस पार्टी थी जिसने मिलकर आठ सदस्यों की एक समिति बनाई, जिसके अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू। उन्होंने मिलकर एक रिपोर्ट बनाई जिसे नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है, जिसे वर्तमान संविधान का ब्लूप्रिंट भी कहा जाता है। आपसे पूछा जाए नेहरू रिपोर्ट किसके द्वारा बनाई गई, कौन अध्यक्ष था, तो आप सीधे सीधे जवाहरलाल नेहरू का भी नाम ले लेंगे क्योंकि वो ज़्यादा उस समय आपको याद रहेगा। लेकिन नेहरू रिपोर्ट की अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने की थी। अब कांग्रेस ने चुनौती जब एक्सेप्ट कर ली, स्वीकार कर ली, तो उस समय वर्तमान में, मतलब वह जो समय था 1928 का समय था, 1927 का, तो उस समय उनतीस पार्टियां कुल मिलाकर वहाँ पर थी और सभी ने मिलकर फैसला किया कि हम एक समिति बनाएंगे और समिति के द्वारा एक रिपोर्ट बनाई जाएगी, एक विधान बनाया जाएगा जो हम सरकार के समक्ष प्रस्तुत करेंगे। तो उन्होंने आठ सदस्यों की एक समिति बनाई थी जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू। इसका नेतृत्व करने का एक प्रकार से दिया गया मोतीलाल नेहरू जी को। उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक रिपोर्ट को बनाया और इस समय वर्तमान में उसको संविधान का एक प्रकार से ब्लूप्रिंट कहा जाता है। संविधान रिपोर्ट में अब क्या-क्या चीज़ें उन्होंने बनाई, समिति ने मिलकर क्या-क्या चीज़ें बनाई, उसके बारे में हम देखेंगे। नेहरू रिपोर्ट जो है वह 10 अगस्त 1928 को वह प्रस्तुत करते हैं। पहला उन्होंने सबसे पहला अपना रिपोर्ट में सबसे पहला मांग क्या की थी, उन्होंने कहा कि भारत को डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा दिया जाए, जैसे कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड और दक्षिण अफ्रीका। अब डोमिनियन स्टेट क्या होता है? डोमिनियन स्टेट ऐसा स्टेट, ऐसा राज्य होता है जिसके ऊपर किसी एक सरकार, जो भी इससे बड़ा देश है उसका सरकार रहे, लेकिन जो स्टेट है जिसे डोमिनियन स्टेट कहा जाता है, कहा जाएगा, उसको सभी अधिकार लगभग प्राप्त हों। तो उन्होंने कहा जैसे कि आपने कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड और दक्षिण अफ्रीका को दे दिया है, उसी प्रकार हमें भी, भारत को भी डोमिनियन स्टेट का दर्जा दीजिए। उन्होंने दूसरी मांग की कि मौलिक अधिकार दिया जाए हमें, जिसमें 19 अधिकारों को उन्होंने प्रस्तुत किया। 19 अधिकार उन्होंने प्रस्तुत किए, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट अधिकार उन्होंने जो मांगे थे वो आपको यहाँ पर हम बता दे रहे हैं, जो आपसे पूछा जा सकता है। उन्होंने सबसे पहला मांगा था कानून के समक्ष समानता। आपको अब के संविधान में आपके मूल अधिकार में यह देखने को मिल जाएगा कि कानून के समक्ष समानता। उस समय जो है भारतीयों के साथ एक प्रकार से समानता नहीं दिखाई जा रही थी, उनको एक प्रकार से कानून के समक्ष समानता नहीं मिल रही थी। जो यूरोपीय हैं उनको कम एक प्रकार से सज़ा ही नहीं मिल रही थी, उनके द्वारा किए गए सभी जो भी कार्य थे उसको स्वीकार कर लिए जा रहे थे। अगर भारतीय विरोध करते हैं तो उसके खिलाफ एक प्रकार से दमन नीतियाँ चलाई जा रही थी। तो उन्होंने सबसे पहली मांग की कानून के समक्ष समानता हमें मिलनी चाहिए। दूसरा उन्होंने कहा प्राथमिक शिक्षा जो है वह निःशुल्क होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए मिसप्रिंट हो गया है। तो प्राथमिक शिक्षा अर्थात जो प्राथमिक शिक्षा होती है, शुरुआत किसी बच्चे की पढ़ाई की होती है, तो उस प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क कर देना चाहिए और सबको पढ़ने का अधिकार एक प्रकार से देना चाहिए। तीसरा उन्होंने कहा धार्मिक स्वतंत्रता। चौथा कहा संपत्ति का अधिकार, अर्थात हम संपत्ति रख सकें, हमें इतना अधिकार मिले, और न्यायिक तरीके से शस्त्र रखने का अधिकार। आपको पढ़ने को मिला होगा लॉर्ड लिटन जो है उन्होंने शस्त्र के खिलाफ एक प्रकार से अधिनियम लगाया था कि भारतीय कोई भी शस्त्र नहीं रख सकते हैं, यूरोपियंस रख सकते थे। तो उसी समय से वह चलता आ रहा था। भारतीयों के पास अगर कोई भी शस्त्र दिखाई दिया जाता था तो उसे ले लिया जाता था, पहली बात। दूसरा, उस भारतीय को एक प्रकार से सजा भी दी जाती थी। तो उन्होंने मांग की न्यायिक तरीके से हमें शस्त्र रखने का अधिकार हो, अर्थात हमारा उद्देश्य उस शस्त्र रखने का आपके ऊपर हमला करने का नहीं, अपनी सेल्फ डिफेंस, अपने रक्षा के लिए हम उस शस्त्र को रखेंगे। अगला है श्रमिकों दलितों के अधिकार का संरक्षण करना चाहिए, अर्थात जो श्रमिक हैं, जो दलित हैं, उनके अधिकारों का भी हमें क्या करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए, ऐसी सरकार द्वारा की जाए। सातवां उन्होंने कहा संगठन का अधिकार, एक प्रकार से किसी भी व्यक्ति को एक संगठन बनाने का अधिकार होना चाहिए। ये सभी बातें आपको वर्तमान संविधान के वर्तमान मूल अधिकार में देखने को मिलेंगी। अगला है तीसरा, उन्होंने क्या मांग की, पृथक निर्वाचन को समाप्त किया जाए और सीटों का आरक्षण किया जाए जो कि जनसंख्या के अनुपात में हो। जैसे कि 1919 पार्लियामेंट वो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में आया था, पृथक निर्वाचन एक प्रकार से सबको करने को दे दिया गया था कि मुस्लिम जो हैं मुस्लिमों द्वारा चुने जाएंगे और उनका अलग एक क्षेत्र होगा। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था है उसे समाप्त की जाए और जो भी सीटों का आरक्षण किया जाए और वह किसके अनुपात से किया जाए, जनसंख्या के अनुपात से सीट जो है दिए जाएं। अगला उन्होंने मांग की संघीय शासन हो और देसी रियासतों को भी शामिल किया जाए, परंतु अवशिष्ट शक्तियां जो है संघ के पास होनी चाहिए। पांचवा है संसदीय प्रणाली, संसदीय प्रणाली होनी चाहिए। छठा उन्होंने मांग की केंद्रीय विधानमंडल में दोनों मंडलों की सीट बढ़ाई जाए। कौन कौन सी? दोनों सदनों की सीट बढ़ाई जाए, उच्च सदन में 200 सीट की जाए और इसका एक प्रकार से चुनाव प्रणाली में भी परिवर्तन किया जाए। जो उच्च सदन है उसका परोक्ष चुनाव हो और निम्न सदन है उसका प्रत्यक्ष चुनाव हो, और उसमें कितनी सीटें हो, 500।
तो निम्न सदन में आपको वर्तमान में भी अधिक सीटें देखने को मिलेंगी। कमेंट करके आप अवश्य बताइएगा कि उच्च सदन में वर्तमान में कितनी सीटें हैं और निम्न सदन में वर्तमान में कितनी सीटें हैं। तो यह हो गया छठी मांग। सातवीं उन्होंने क्या की, अंतिम अपीलीय न्यायालय जो सर्वोच्च न्यायालय हो, जो पीवी काउंसिल है, वह भारत में होनी चाहिए। पीवी काउंसिल जो है भारत में नहीं था। जैसे अगर किसी के ऊपर केस हो जाता है और उसे फांसी की सज़ा सुनाई जाती है और अपनी सज़ा के को लेकर वह उच्चतम न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय में एक, एक प्रकार से फिर से अपील करना चाहता है, तो उसे भारत में नहीं वहाँ जाकर करना पड़ता था पीवी काउंसिल में। तो उसे भारत में होना चाहिए, जिससे अगर कोई भी अपील करना चाहे तो वो यहीं पर कर दे अपने और न्याय के लिए वह लड़ सके। अगला क्या उन्होंने मांग की थी, आठवां मांग की थी कि सिंध को बम्बई से अलग कर देना चाहिए। ये आपको साइमन कमीशन के साइमन रिपोर्ट में भी देखने को मिलेगा। उसके पश्चात क्या हुआ, जब यह मांगें की गई तो इसमें सबसे पहली मांग हमने आपको बताई कि डोमिनियन स्टेट हमें बना दिया जाए। तो इस पर लोगों ने विवाद कर दिया। लोगों ने किसने, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस, ये जो दोनों थे, इनको डोमिनियन स्टेट का दर्जा प्राप्त करना एक प्रकार से अच्छा नहीं लग रहा था। वह क्या कह रहे थे कि हमें पूर्ण स्वराज्य की मांग करनी चाहिए। अगर हम किसी चीज़ की मांग ही कर रहे हैं, अगर हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं, तो किसी के अधीन रहने की मांग क्यों करें, हमें स्वराज्य की मांग करनी चाहिए, पूर्ण स्वराज्य की। इन दोनों को डोमिनियन स्टेट्स पर अपील जो की गई थी वह एक प्रकार से अच्छी नहीं लगी। वह पूर्ण स्वराज्य की मांग कर रहे थे तथा इन दोनों ने मिलकर एक नई पार्टी इंडियन इंडिपेंडेंस का गठन कर लिया था, जो कि इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का गठन किसने किया था, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने मिलकर कर लिया था, क्योंकि वह स्वराज्य की, पूर्ण स्वराज्य की मांग करना चाहते थे। तो मोतीलाल नेहरू जी ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की और उनके जो पुत्र हैं जवाहरलाल नेहरू उसके खिलाफ चले जाते हैं और विवाद इतना बढ़ जाता है दोनों में, एक प्रकार से यह आपसी विवाद था। कांग्रेस के अंतर्गत ही जब विवाद हो गया, जब ये डिमांड बन रही थी, जब ये विधान बन रहा था, तो उसके पश्चात क्या हुआ, उनके बीच में विवाद हो गया। मोतीलाल नेहरू और अन्य सभी सदस्य कह रहे थे कि हमें डोमिनियन स्टेट की मांग करनी चाहिए, लेकिन जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस दोनों जो थे उन्होंने मांग की कि हमें पूर्ण स्वराज्य की मांग करनी चाहिए और उन्होंने इसको लेकर एक नई पार्टी भी बना ली जिसे इंडियन इंडिपेंडेंस लीग कहा गया।
उसके पश्चात क्या हुआ, जब ये बढ़ गया तो महात्मा गांधी जी ने आकर यहाँ पर समझौता कराया और उन्होंने कहा यदि सरकार 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक जो ये डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा नहीं देती है, देखिए मिसप्रिंट हो गया है, डोमिनियन स्टेट का दर्जा हमने जो मांग कर रहे हैं वह नहीं देती है, तब उन्नीस सौ उनतीस में जो लाहौर अधिवेशन होगा उसमें पूर्ण स्वराज्य लक्ष्य घोषित कर देंगे हम सभी लोग। तो उन्होंने यह बात बोलकर जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र को समझाया कि अगर सरकार जो है वह हमारा डोमिनियन स्टेट का दर्जा 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक वह मान नहीं लेती है, उसे पास नहीं कर देती है, तो हम उन्नीस सौ उनतीस में जो हमारा अधिवेशन होगा, हर साल एक अधिवेशन दिसंबर में होता था कांग्रेस का, तो उन्होंने कहा अगला अधिवेशन जो होगा उसमें हम क्या करेंगे, पूर्ण स्वराज्य लक्ष्य घोषित कर देंगे और पूर्ण स्वराज्य की मांग हम करेंगे। यह जो 1928 में एक प्रकार से दिसंबर में कांग्रेस अधिवेशन हो रहा था उसका नेतृत्व मोतीलाल नेहरू ने किया था और उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस लाहौर अधिवेशन हुआ जहां पर जवाहरलाल नेहरू ने एक प्रकार से अध्यक्षता की। साथ ही साथ यही उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन जो कांग्रेस का था उसी में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई। जब पूर्ण स्वराज्य एक प्रकार से जब अधिवेशन यह होने लगा तो सबसे पहले गांधी जी ने ही जो अपने वक्तव्य दिए थे उस पर उन्होंने अडिग रहे और उन्होंने पूर्ण स्वराज्य के पत्र को एक प्रकार से घोषित कर दिया। और फिर वहाँ से लोगों ने क्या किया कि उस पूर्ण स्वराज्य की मांग करने लगे। और देखिए बर्किनहेड ने जब आपको चैलेंज मतलब भारतीयों को चैलेंज दिया था तो उसने कहा था कि सर्वसहमति से अगर आप विधान बना के लाएंगे तो आपके बारे में सरकार सोचेगी। लेकिन जो मुस्लिम लीग थी, यह जो बनाया गया नेहरू रिपोर्ट, उससे असंतुष्ट थी। उसने नेहरू रिपोर्ट का विरोध किया और यह तर्क दिया कि इसमें मुस्लिमों के हित का कोई मांग नहीं है और अपनी मांगों को लेकर चौदह सूत्री कार्यक्रम इसने प्रस्तुत किया। जो नेहरू रिपोर्ट इन्होंने बनाया था वह किसी जाति विशेष के लिए नहीं बनाया था, क्योंकि कांग्रेस में उस समय भारतीय सभी थे, जो कुछ हिंदू थे, मुस्लिम थे, सभी प्रकार के सभी जाति के लोग थे। तो मुस्लिम लीग के जो मोहम्मद अली जिन्ना हैं उन्होंने नेहरू रिपोर्ट का विरोध किया और उन्होंने यह तर्क दिया कि इसने इसमें आपने मुस्लिम के लिए कोई भी मांग नहीं की है। उनका मतलब था कि मुस्लिमों के लिए अलग से कोई मांग की जाए, जो कि एक प्रकार से गलत भी था, क्योंकि उस समय नेहरू रिपोर्ट में जो भी मांगें की गई थीं वह किसी जाति विशेष के लिए नहीं की गई थी, सभी जातियों के लिए सभी समानता से रहें इसलिए मांगें की गई थी। लेकिन मुस्लिम लीग ने उसका एक प्रकार से विरोध किया और चौदह मांगें की, जिसे चौदह सूत्री कार्यक्रम कहा गया। यह कहीं पूछा नहीं जाता है, लेकिन अगर आपके लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में आ जाएगा नेहरू रिपोर्ट तो आप उसमें लिख सकते हैं। इसलिए आपको यहाँ पर चौदह जो उसके मांग थे मोहम्मद अली जिन्ना को, उसको हम बताते हैं, उसके बाद आपका चैप्टर हो जाएगा समाप्त। आपको यह बात समझ में आ गई होगी नेहरू रिपोर्ट सबसे पहली बात तो बनी क्यों, क्योंकि लॉर्ड बर्किनहेड जो भारत सचिव थे उन्होंने साइमन कमीशन का विरोध देखते हुए कहा था कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ विरोध कर सकते हैं, कोई भी विधान नहीं बना सकते हैं। अगर हम लोग कोई सुधार कर रहे हैं तो आप सुधार नहीं करने देना चाहते हैं। अगर आप भारतीय सर्वसहमति से कोई विधान बनाकर लाते हैं तो सरकार उसके विषय में सोचेगी। और इस चैलेंज को एक्सेप्ट किसने किया? कांग्रेस ने। कांग्रेस ने उस समय उनतीस पार्टियां थी, उनतीस पार्टियों ने मिलकर आठ सदस्यों की एक समिति बनाई जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू जी ने। और उन्होंने मिलकर एक ब्लूप्रिंट बनाया, एक प्रकार से नेहरू रिपोर्ट उसे नाम दिया गया क्योंकि अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू जी ने की थी। अब उसमें डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा मांगा गया था, जिसके खिलाफ सबसे पहले आत्म उसमें जो लोग थे कांग्रेस के अंतरिम लोग, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, इन्होंने एक प्रकार से अपनी बातें रखी। उन्होंने कहा हमें मांग करनी चाहिए डोमिनियन स्टेट की नहीं, पूर्ण स्वराज्य की। लेकिन उन्हें महात्मा गांधी जी समझाते हैं कि अगर हमारे अगले अधिवेशन तक वह हमारे डोमिनियन स्टेट का दर्जा स्वीकार नहीं करते हैं तो हम पूर्ण स्वराज्य की मांग करते हैं। और वही होता है आपको देखने को अगला चैप्टर जब हम पढ़ाएंगे सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उसमें आपको देखने को मिलेगा। वहाँ पर सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू कर देते हैं, पूर्ण स्वराज्य की मांग कर देते हैं, क्योंकि डोमिनियन स्टेट का दर्जा जो है वह सरकार मानती नहीं है। जो बर्किनहेड है उन्होंने कहा था अगर आप सर्वसहमति थे, मतलब सब लोग मिलकर कोई एक संविधान, एक विधान रचेंगे तो आपको वह माना जाएगा, उसके बारे में विचार किया जाएगा। लेकिन मुस्लिम लीग जो है वह विरोध कर देती है और अपने चौदह कार्यक्रमों को यहाँ पर चौदह मांगों को प्रस्तुत करती है, जो कि चौदह मांगे हैं, जिसमें से पहली मांग है संघात्मक व्यवस्था हो तथा अवशिष्ट शक्तियाँ जो है वह प्रांतों के पास हो। आपने इससे पहले नेहरू रिपोर्ट में देखा था कि नेहरू रिपोर्ट में मांगा गया था कि अवशिष्ट शक्तियाँ जो है वह केंद्र के पास हो, लेकिन इसमें पूरा उल्टा मांगा मोहम्मद अली जिन्ना ने कि अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं प्रांतों के पास हो। दूसरा उन्होंने मांगा प्रांतों को अधिकाधिक स्वायत्तता देनी चाहिए, मतलब जो प्रांत हैं उन्हें अधिक से अधिक स्वतंत्रता देनी चाहिए, अपने अधिकार देने चाहिए। तीसरी मांग की प्रांतों में मुसलमानों का अधिकाधिक प्रतिनिधित्व हो। तीस चौथा है केंद्र में एक बटा तीन सीट मुस्लिमों का है। और पांचवा है पृथक निर्वाचन जो कि जारी रहे, जो कि मांग की थी नेहरू रिपोर्ट में, जारी न रहे। छठा था केंद्र या प्रांत में एक बटा तीन मंत्री मुस्लिम हो, यह भी उन्होंने मांग की थी। सातवां धार्मिक स्वतंत्रता उन्होंने मांग की थी।
आठवां एक प्रकार से उन्होंने मांगा था सरकारी नौकरी मुसलमानों को आरक्षण मिले। नौवां उन्होंने मांग की थी मोहम्मद अली जिन्ना ने किसी संप्रदाय का तीन बटा चार विरोध हो तो विधेयक पास ना हो। उनका कहना था कि अगर बहुमत भी हो लेकिन अगर उसके तीन बटा चार सदस्य जो हैं वह विरोध कर रहे हैं तो एक प्रकार से उसको विधेयक को पास नहीं होना चाहिए। दसवां उन्होंने मांगा था प्रांत का बंटवारा ऐसे ना हो कि मुसलमानों के बहुलता पर फर्क पड़े, जैसा कि आपको 1905 में बंगाल विभाजन में देखने को मिला था कि मुस्लिम को एक जगह बहुलता दे दी गई थी, पूर्व पूर्व बंगाल जो एक प्रकार से बनाया गया था, पश्चिमी बंगाल जो बनाया गया था उसमें हिंदुओं को बहुलता दे दी गई थी, जिससे आपस में विरोध हुआ और आगे चल के हिंसात्मक भावना हुई, लेकिन उन्होंने उसके खिलाफ ज़्यादा कोई कार्रवाई नहीं की थी। ग्यारहवां मांग की थी सिंध और बम्बई अलग किया जाए। ये देखिए आपको साइमन कमीशन रिपोर्ट में भी देखने को मिला, नेहरू रिपोर्ट में भी, और जो मोहम्मद अली जिन्ना का यह चौदह सूत्री कार्यक्रम है इसमें भी आपको सिंध बम्बई अलग हो यह मांग देखने को मिली। बारहवां था मुस्लिम भाषा संस्कृत को आरक्षण दिया जाए, मुस्लिम की जो भाषा है जो संस्कृति है उसको आरक्षण दिया जाए। तेरहवां सीमांत व बलूचिस्तान में सुधार हो। और चौदहवां मांग था संविधान में परिवर्तन तब तक नहीं है जब तक संघ की सभी इकाइयां राजी न हो। अर्थात यह बहुत ही कठिन हो जाता क्योंकि कभी भी किसी भी मुद्दे पर किसी भी संघ के किसी भी संगठन के सभी सदस्य जो है राजी नहीं होते हैं। इस प्रकार उन्होंने चौदह मांगे की मोहम्मद अली जिन्ना ने। फिर क्या हुआ कि जब यह सरकार के समक्ष प्रस्तुत की गई तो सरकार ने सीधे सीधे इसे मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि यह सभी मांगे जो थी किस एक किसी एक जाति के लिए किसी एक संप्रदाय के लिए थी, वह सिर्फ और सिर्फ मुस्लिमों के लिए मांग कर रहे थे। बर्किनहेड ने कहा था कि आप सर्वसहमति से अगर कोई विधान बनाते हैं तो उसके बारे में सोचा जाएगा, लेकिन उसे पता था कि इस समय जैसी स्थिति जैसे हालात चल रहे हैं ये सहमत सर्वसम्मति से कोई भी विधान नहीं बना सकते हैं। मुस्लिम लीग ने जो कि विरोध कर दिया और एक प्रकार से उसकी बात सही निकली और फिर उसने उस बात को नहीं मानी। लेकिन नेहरू रिपोर्ट का एक प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंस है, आगे चलकर आपको देखने को मिलेगा। इसमें से कई चीज़ें 1935 में जो अधिन जो भारत शासन अधिनियम आएगा उसमें आपको देखने को मिलेगी। जो मोहम्मद अली जिन्ना की जो मांगे हैं उसका ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है, लेकिन सांप्रदायिकता को बढ़ाने के लिए, लोगों में फूट डालने के लिए, राज फूट डालो राज करो को बढ़ावा देने के लिए कुछ मांगे मोहम्मद जिन्ना की भी उसने मांग ली थी, जो कि आपको आगे पढ़ाया जाएगा। तो अगला चैप्टर है आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट।
जिसमें आपको पढ़ाया जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से, क्योंकि देखिए इसमें महात्मा गांधी जी ने कहा है कि डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा नहीं मिलता है तो हम पूर्ण स्वराज्य की मांग करेंगे और सभी अवज्ञा आंदोलन आगे चलकर वो स्टार्ट करते हैं। तो यह चैप्टर होता है यहाँ पर समाप्त। अगला चैप्टर आपका जल्द ही आएगा, चैनल पर बने रहिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, कमेंट करके कोई क्वेश्चन हो तो पूछिए, कोई और सब्जेक्ट का आपको क्लास चाहिए तो आप वह भी कमेंट करके बता सकते हैं। अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर करें, वीडियो लाइक करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।